SHREE SCHOOL OF MATHEMATICS। आप देख रहे हैं ctet गणित के क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या कहता है कि कक्षा चार के अधिकतर शिक्षार्थी सोचते हैं कि दो संख्याओं के गुणन से प्राप्त संख्या सदैव दोनों संख्याओं से बड़ी होती है। आप यह कैसे प्रदर्शित करेंगे कि यह सदैव सत्य नहीं होता है? कि जैसे कि अगर जो क्लास फोर्थ के बच्चे हैं तो उनमें अगर कोई वो नेचुरल नंबर या अदरवाइज़ कोई किसी भी पॉजिटिव नंबर्स को मल्टीप्लाई करते हैं तो वो कैसे होते हैं, हमेशा उनसे ज़्यादा आते हैं। तो उनके अंदर एक धारणा बन गई है कि ये हमेशा दो नंबरों का मल्टीप्लिकेशन हमेशा उससे ज़्यादा आएगा। तो उसको कैसे समझाएंगे कि जो दशमलव के नंबर होते हैं उनका मल्टीप्लिकेशन करने से ऐसा नहीं होता है। तो देखेंगे कि पहला ऑप्शन क्या है कि एक पूर्ण संख्या और एक भिन्न के गुणन की कलन विधि को संख्या रेखा पर प्रदर्शित करके। ऐसा नहीं है कि एक पूर्ण संख्या और भिन्न का मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो वो हमेशा ज़्यादा आएगा, ये ऑप्शन गलत है। इसी संख्याओं के बार-बार योग के द्वारा प्रदर्शित करेंगे तब भी नहीं होगा, तब तो वो मल्टीप्लिकेशन ही हो जाएगा। हमें ये समझाना है उन्हें कि आप जो दो दशमलव संख्याएं हैं उनका जो मल्टीप्लिकेशन होता है तो वो उन संख्याओं से छोटा हो जाता है। दो दशमलव संख्याओं के गुणन की कलन विधि को प्रदर्शित करना, ये एक ऑप्शन हो सकता है। अब अगला पढ़ते हैं कि ग्रिड पेपर पर दो दशमलव संख्याओं के गुणन को प्रदर्शित करके दो दशमलव संख्याएं, अब इन दोनों ऑप्शन में कौन सा बेस्ट है, तो उसमें ये बेस्ट है, क्योंकि इसमें जब ग्रिड पेपर पर हम दिखाएंगे फोर्थ के बच्चों को, ग्रिड पेपर आप जानते होंगे जो ऐसे ऐसे जो हमारा पेपर होता है, तो उसमें हम दिखाएंगे कि जीरो पॉइंट वहाँ पर दस को लेके zero point seven into zero point three, तो देखेंगे कि जीरो दशमलव टू वन आएगा, तो दिस इज़ लेस और इक्वल टू, तो ये हमारा करेक्ट ऑप्शन है फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं कि प्राथमिक स्तर पर शिक्षार्थियों को माप का संदर्भ पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। अगर प्राथमिक कक्षाओं पे माप का संदर्भ पढ़ाएंगे तो सबसे बेस्ट ऑप्शन इसमें कौन सा है, तो देखेंगे प्रमाणिक मापों का उपयोग प्रमाणिक, अप्रमाणिक मापों का उपयोग प्रमाणिक मापों के बाद। हमेशा ध्यान रखेंगे कि कभी भी जो प्रमाणिक मापें होती हैं उनका उपयोग अप्रमाणिक मापों के बाद करना चाहिए। तो हमारा ऑप्शन कौन सा है, दो, बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है कि प्रमाणिक मापों का उपयोग अप्रमाणिक मापों के बाद करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं कि वास्तविक जिंदगी से गणित का संबंध बनाने के लिए और अंतर विषयों को विकसित करने के लिए निम्नलिखित में से किन मूल्यांकन योजनाओं का उपयोग किया जा सकता है। तो अगर जो गणित का हम किसी भी वास्तविक ज़िंदगी से जोड़ने के लिए करेंगे तो सबसे बढ़िया है कि अगर वहाँ पर क्षेत्रीय भ्रमण बिल्कुल सही है, हो सकता है, मौखिक परीक्षा ये नहीं हो सकता है इसमें, तो इसलिए ये ऑप्शन कट हो गया। उसके बाद जांच सूची, जांच सूची नहीं हो सकती है उसमें, तो इसलिए ये ऑप्शन गलत हो गया। सर्वेक्षण हो सकता है, परियोजना हो सकता है। क्षेत्रीय भ्रमण, मौखिक परीक्षा, फिर से इसमें मौखिक परीक्षा आ गया, इसलिए ये गलत हो गया। लास्ट ऑप्शन देखिए क्या है हमारा कि क्षेत्रीय भ्रमण, सर्वेक्षण और परियोजना, बिल्कुल ये करेक्ट ऑप्शन इसका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गणित के कक्षा कक्ष में दृष्टिबाधितों के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग शिक्षा के साधनों के रूप में किया जा सकता है। तो अगर दृष्टिबाधित बच्चे हैं तो उस क्लास में हम क्या कर सकते हैं, भिन्न की किट अगर उसको देखेंगे या संख्या चार्ट देंगे तो इससे बच्चे चार्ट उनको दिखाई नहीं देता है तो संख्या चार्ट को नहीं समझ पाएंगे। इसमें भी संख्या चार्ट है इसलिए ये ऑप्शन कट गया, इसमें भी संख्या चार्ट है ये ऑप्शन कट गया, तो हमारा कौन सा ऑप्शन रह गया, तीसरा, केवल टेलर का गिनतारा, कंप्यूटर और जियो बोर्ड, इनसे बच्चे जो है दृष्टिबाधित बच्चों बच्चों बहुत अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं कि संख्याओं के संदर्भ में प्राथमिक कक्षा के बच्चे अर्थात वे बच्चे जिनका आयु वर्ग आठ से नौ वर्ष का है, निम्नलिखित में से किस समुच्चय में प्रवीण हैं। जो आठ से नौ साल के बच्चे हैं तो वो किस चीज़ों में प्रवीण हैं। तो सबसे पहले ध्यान देंगे कि जो कक्षा आठ से लेकर नौ वर्ष तक के बच्चे हैं तो उनमें वर्गीकरण आता है। वर्गीकरण मतलब अलग-अलग करना उनको, ये चीज़ें जो है आती हैं। उसके बाद क्लासिफिकेशन जिसको बोलते हैं, प्रतिवर्तता, तो प्रतिवर्तता को बोलते हैं रिवर्सिबिलिटी, तो रिवर्सिबिलिटी भी उनको आती है। अनुपातिक विवेचन, लेकिन आठ से मतलब आठ से नौ साल के बीच में जो बच्चा होगा वो मतलब क्लास थर्ड या फोर्थ में होगा, तो अनुपातिक विवेचन जो है वो शायद वो नहीं समझ पाएगा। तो देखेंगे कि अनुपातिक विवेचन जो है इसमें तो वो सब में है अनुपातिक विवेचन, तो इसके आधार पे ये तीन ऑप्शन हमारे कट गए, तो बचता कौन सा है, एक यही कि वो पंक्तिबद्धता मतलब क्या करेंगे, अरेंजमेंट कर सकते हैं, किसी भी रो में अरेंजमेंट कर लेते हैं एट से नाइन वर्ग के बच्चे, वर्गीकरण कर लेंगे, क्लासिफिकेशन कर लेंगे और उनमें रिवर्सिबिलिटी में भी प्रवीण होते हैं। तो ये जो अनुपातिक विवेचन होता है ये अगली आने वाली कक्षाओं में उनको पढ़ाया जाता है फिफ्थ और सिक्स के बच्चों को। नेक्स्ट ऑप्शन पे चलते हैं क्वेश्चन पे। कक्षा एक के शिक्षक ने एक विद्यार्थी को सभी वस्तुओं की गणना करने के लिए कहा जिसमें पेन, रबड़ और शार्पनर का संग्रह था। विद्यार्थी ने सभी वस्तुओं को एक रेखा में रखा और गणना शुरू की। उसने दस वस्तुओं के स्थान पर कहा कि दो पेन, पाँच रबड़, तीन शार्पनर हैं। आपके विचार से विद्यार्थी को गणना के किस सिद्धांत पर कठिनाई का सामना करना पड़ रहा है? तो ध्यान देंगे कि जब वो सीक्वेंस से one two three four five से ऐसे नहीं गणना कर रहा है, वो क्या करता है कि वहाँ से दो पेन, पाँच रबड़, तीन ऐसे करके बताता है। तो ये जो होता है ये अमूर्तन सिद्धांत इसको कहते हैं, अमूर्तन और असंगत क्रम सिद्धांत। इस सिद्धांत के अनुसार क्या होता है कि छात्र कुल वस्तुओं की गिनती न करके अलग-अलग वस्तुओं को अलग-अलग गिनता है, जबकि सभी वस्तुओं को विभिन्न वस्तुओं न मानकर एक साथ ही गिनता है। तो ये कौन सा है? अमूर्तन और असंगत क्रम सिद्धांत। नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन क्या कहता है कि कक्षा दो की एक शिक्षिका ने अपने विद्यार्थियों को चार इकाई और तीन दहाई लिखने के लिए कहा। कुछ विद्यार्थियों ने थर्टी फोर के स्थान पर फोर्टी थ्री लिखा। एक शिक्षार्थी के रूप में आप, एक शिक्षिका के रूप में आप शिक्षार्थियों को इस संकल्पना को कैसे समझाएंगे? तो पहला ऑप्शन, आपको मेन क्या है कि ctet के एग्जाम में ऑप्शन पे ध्यान देना है कि कौन सा ऑप्शन सबसे नज़दीक बिल्कुल करेक्ट है। तो हमेशा दहाई और इकाई के स्तंभों में लिखना सिखाएगी जिससे कोई भ्रम ना हो। तो दहाई और इकाई का जो स्तंभ बना के अगर लिखेंगे तो जरूरी नहीं कि बच्चे सीख जाएं, तो ये करेक्ट का। और नेक्स्ट पे देखते हैं, स्तंभ विधि में अभ्यास करने के लिए बहुत सारे प्रश्न देंगी, तो ये समझ लो इससे मिलता जुलता ही ऑप्शन है। नेक्स्ट पे चलते हैं, विद्यार्थी विद्यार्थियों को गिनतारा पर प्रदर्शित करने के लिए कहेंगी और फिर लिखने के लिए कहेंगी। तो जब विद्यार्थियों को गिनतारा पे ये चीज़ें दिखाई जाती हैं तो गिनतारा में संख्या प्रत्यक्ष रूप से व्यवहारिक तरीके से तारों पर बंधे मोतियों को संख्या के रूप में प्रदर्शित करके समझाया जाता है, जिससे छात्रों का विषय जो है सरल तरीके से समझ में आ जाता है। तो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट यही है कि जब बच्चे लिखने में उसकी प्लेस वैल्यू में गड़बड़ करते हैं तो हम उन्हें गिनतारा की हेल्प से सिखाते हैं। गणित में प्रतिचित्रण, गणित में प्रतिचित्रण के लिए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य नहीं है? ध्यान देंगे यहाँ पर कौन सा सत्य नहीं है। प्रतिचित्रण का मतलब मैपिंग, तो इसमें से करेक्ट नहीं ढूंढना है आपको। प्रतिचित्रण स्थानिक चिंतन को बढ़ाता है, जो कि बिल्कुल सही है। प्रति मैपिंग जो होती है वो स्थानिक चिंतन को बढ़ाती है। प्रतिचित्रण जो होता है अनुपातिक विवेचन को प्रोत्साहित करता है, ठीक है। प्रतिचित्रण गणित पाठ्यक्रम का भाग नहीं है, वो कह रहा है सत्य नहीं है, तो यही सत्य नहीं है। प्रतिचित्रण गणित का पाठ्यक्रम का भाग तो है और ये कह रहा है कि नहीं है, तो यही हमारा हो गया ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट कह रहा है कि आकृतियों के निम्नलिखित पहलुओं में से किसका प्राथमिक स्तर से कोई संबंध नहीं है। जो देखेंगे इसमें से प्रतिरूप सिमेट्री, तो सिमेट्री तो बच्चों में पढ़ाई जाती है, सिमेट्री के बारे में बच्चे जानते हैं प्राथमिक स्तर पे।
कोण नहीं पढ़ाया जाता है प्राथमिक स्तर पे, एंगल के बारे में उन्हें जानकारी नहीं होता है। फिर क्या होता है, चौपड़। चौपड़ का मतलब टेसिलेशन पढ़ाया जाता है और सममिति जो है सिमेट्री हो गई, और इसमें पैटर्न ये सब पढ़ाए जाते हैं, लेकिन यहाँ पर कोड उनको नहीं पढ़ाया जाता है प्राथमिक स्तर पे, यही करेक्ट ऑप्शन है। गणितीय खेल और पहेलियाँ मदद करते हैं गणित के प्रति सकारात्मक अभिव्यक्ति को विकसित करने में। देखते हैं, मदद करते हैं गणित के प्रति सकारात्मक अभिव्यक्ति को व्यक्त करने में, ठीक है, बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट है गणित और प्रतिदिन के विचारों में संबंध स्थापित करने में, बिल्कुल करेक्ट है। गणित को आनंददायक बनाने में, खेल और पहेलियाँ बिल्कुल कहते हैं कि खेल विधि से पढ़ाएंगे। समस्या समाधान के कौशल को प्रोत्साहित कर, प्रोत्साहित करने में, बिल्कुल करेक्ट है। तो इसका हमारा हो गया ए बी सी डी चारों।